Hello students, इस वीडियो में हम नाइन्थ क्लास के मैथ सब्जेक्ट के chapter number three coordinate geometry start करने जा रहे हैं। Coordinate geometry बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही यूजफुल चैप्टर है। देखिए, हमने जो अर्लियर क्लासेस में है आप लोगों ने एक पॉइंट पॉइंट के बारे में स्टडी किया हुआ है, ठीक है। उसके बाद हमने नंबर लाइन भी स्टडी किया हुआ है। किसी भी पॉइंट को, किसी भी नंबर को हम नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये मान लीजिए पॉइंट यहाँ पे है, जब हम ज़ीरो वन टू नंबर लाइन पे अगर इसको लेते हैं तो हमें ये पता चल जाता है कि यहाँ पे हमारे पास किसी भी पॉइंट को हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। यहाँ पे भी हो सकता है पॉइंट, कहीं पे भी हो सकता है। तो ये हम अर्लियर क्लासेस में माइनस की तरफ भी हो सकता है, माइनस वन माइनस टू, किसी भी पॉइंट को हम नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। One point five, two point five, minus three point five हम रिप्रेजेंट करना जानते हैं। ये पोजीशन तो हम नंबर लाइन के ऊपर रिप्रेजेंट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको कोई ये कह दे कि आपके पास कोई एक पेपर है, पेपर पे आपने एक डॉट लगा दिया, you have put a dot here, आपसे अगर ये पूछ ले व्हाट इज द पोजीशन, आपके पास सिंपल एक पेपर है, what is the position of this dot, तो आप क्या कहोगे? आप ये कह सकते हो ये जो डॉट है ये हमारे पास लेफ्ट साइड से लेफ्ट साइड के नज़दीक है, it is near to left side of the paper, और it is far away from the right side of, it is far away from the bottom side. एक तरीका है ये कहने का। हम कुछ कह सकते हैं यहाँ पे this is two centimetre from the left, but यहाँ पे भी एग्जैक्ट हम नहीं फिक्स कर सकते इसकी पोजीशन। बट हम यहाँ पे ये कह दें, यहाँ से भी कह दें लेफ्ट से टू सेंटीमीटर, बॉटम से ये सपोज सेवन सेंटीमीटर हो गया, तब कुछ कुछ ये पोजीशन क्या हो जाती है, फिक्स हो जाती है इस पेपर के अकॉर्डिंग। लेफ्ट से भी हमें पता चल गया और बॉटम से भी पता चल गया, ठीक है। तो हम ये कह सकते हैं कि लेफ्ट से टू और बॉटम से हमारे पास कितना हो गया, सेवन हो गया, अगर हम लेफ्ट और बॉटम ले रहे हैं। अगर अपर से लें, यहाँ पे हो सकता है ये फोर हो, फाइव हो, तो हम फिक्स कर सकते हैं, कहीं ना कहीं से हम इस तरह की पोजीशन को फिक्स कर सकते हैं। लाइक like ऐसे ही बहुत सारे जो इंजीनियर हैं वो मॉडल बनाते हैं, सिटी का मॉडल बनाते हैं, उसमें सारी चीज़ें निकालते हैं, बताएंगे आपको कि ये ये सिटी का एक प्लान है, यहाँ पे ऐसे रोड रोड गए हैं, ठीक है, ऐसे भी रोड जा रहे हैं, ये ये पूरी सिटी का प्लान करके आपको देंगे, यहाँ पे स्ट्रीट्स निकाल देंगे, ठीक है, और वहाँ पे हर एक को वो मार्क करते हैं, ये बताते हैं वहाँ पे कौन सा पॉइंट है। तो हम coordinate geometry में इन्हीं चीज़ों को रीड करने वाले हैं। आपकी क्लासेस में भी जब हम एग्ज़ाम होते हैं तो बेंचेज लगाते हैं, वहाँ पे लेफ्ट में विंडो की तरफ कौन से लगेंगे, कितने बेंच लगेंगे, ऐसे ही हमारे रो टू में, रो थ्री में, तो इस तरह हम पोजीशन फिक्स करते हैं। और इन्हीं पोजीशंस का ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे जो इंजीनियरिंग करना चाहते हैं बच्चे उनके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये चैप्टर।
तो बहुत आसान सा भी है, बहुत ही ज़्यादा आसान है। कार्टेशियन सिस्टम के बारे में इसको हम रीड करेंगे, इसमें कार्टेशियन सिस्टम आएगा, क्वाड्रेंट आएंगे, वहाँ पे एक्स एक्सिस वाई एक्सिस के बारे में स्टडी करेंगे। चलिए हम पहले एक्सरसाइज 3.1 के जो बेसिक से क्वेश्चन हैं वो कर लेते हैं। 3.1 यहाँ पे क्या कहता है, how will you describe the position of a table lamp on your study table to another person. आपकी स्टडी टेबल के ऊपर एक लैंप रखा हुआ है, आपके पास कोई बंदा आता है, कोई पर्सन आता है, आप उसको कैसे डिस्क्राइब करेंगे कि ये लैंप कहाँ पे रखा है, कैसे रखा है, किस पोजीशन में रखा है। देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं। हमारी टेबल किसी कॉर्नर में रखी है तो हम वहाँ पे कह सकते हैं कि दरवाजे के लेफ़्ट साइड में जो कॉर्नर है वहाँ पे रखी है और उस टेबल के ऊपर रखी है। ये अगर हम डोर से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, हम अपनी जो वॉल्स हैं उनके अकॉर्डिंग भी हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। बट इन्होंने कहा कि टेबल के ऊपर जो लैंप रखा है, इस टेबल के अकॉर्डिंग अगर हमें पोजीशन बतानी हो तो वो हम कैसे करेंगे। यहाँ पे हम कैसे कर सकते हैं, देखिए दो साइड हैं, एक इसकी लॉन्गर साइड है, एक इसकी शॉर्टर साइड है। हम यहाँ पे क्या कह सकते हैं, यहाँ से अगर हम एक परपेंडिकुलर मेज़र करते हैं और यहाँ से भी हम परपेंडिकुलर मेजरमेंट लेते हैं, यहाँ से भी परपेंडिकुलर मेजरमेंट ली और यहाँ से भी हमने परपेंडिकुलर मेजरमेंट ली। अब सपोज ये हमारे पास 20 सेंटीमीटर आ गया, यहाँ इससे ये 20 सेंटीमीटर और लेट दिस इज 35 सेंटीमीटर। आपने इसको मेजर किया स्केल के साथ, this become 35 centimetre from the shorter side and 20 centimetre from the longer side. तो वी कैन राइट, हम अपने हिसाब से क्या लिख सकते हैं, lamp is 20 centimeter from the longer side of table and, and 35 centimeter from the shorter side of table. अच्छा, ये हमने इस तरफ से किया है, आप सेम इस तरफ से करते तब ये तो 20 रहेगा, बट यहाँ पे ये वाली लेंथ क्या होगी, ये डिफरेंट हो सकती है। अच्छा, हम इस तरफ से करें तो इस तरफ से कुछ और डायमेंशन आ सकती हैं, तो वो आपने मेज़र करके आपके हिसाब से जो भी आता है आप उसको मेज़र करके बता सकते हैं। ठीक है, ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 1। चलिए अब सेकंड कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 2, क्वेश्चन काफ़ी लंबा है लेकिन आंसर इसका बहुत ही आसान सा है। क्या है, a city has two main roads which cross each other at the centre of the city.
दो मेन रोड हैं जो सेंटर पे कट करते हैं, क्रॉस करते हैं। These two roads are along the north south direction and east west direction. हमने एक ही नॉर्थ साउथ में ले लिया, एक वेस्ट और ईस्ट में। ये सिटी को बिल्कुल सेंटर में कट कर रहे हैं। All the other streets of the city run parallel to these roads and are 200 meter apart. जो दूसरे रोड हैं, बहुत सारे जो सिटी हैं वो बहुत ही वेल प्लान्ड हैं। अपनी जो पिछली सिविलाइजेशन थी हड़प्पन, हड़प्पन सिविलाइजेशन, वो इसी बेस के ऊपर थी, थी कि उनके जो रोड थे वो पैरेलल, पैरेलल रन करते थे, उनकी जो स्ट्रीट थी वो पैरेलल रन कर रही थी। तो यहाँ पे भी इन्होंने कहा कि जो स्ट्रीट्स हैं वो इन डायरेक्शन के, नॉर्थ साउथ के पैरेलल हैं या ईस्ट वेस्ट के पैरेलल हैं। These are and 200 metre apart. These are 5 streets in each direction using 1 centimetre is equal to 200 metre. 1 centimetre जब हम इसको ड्रा करेंगे आप अपनी नोटबुक में, तो वहाँ पे ग्राफ में करेंगे आप एक्स एक्सिस के ऊपर भी आपने क्या लेना है, 1 centimetre is equal to 200 metre, और ऐसे ही वाई एक्सिस के ऊपर भी आपका सेम रहेगा, 1 centimetre is equal to 200 metre. ये हम अपनी कॉपी में एक सिटी का प्लान ड्रॉ कर रहे हैं। फिर आगे क्या कहता है, draw a model of the city on your notebook. ये हमने ड्रॉ कर लिया, नॉर्थ साउथ में एक रोड हो गया, एक ईस्ट वेस्ट में हो गया, crossing at the centre of the city. ये हमारे पास एक सिटी है, बट हमने एक ही पोर्शन दिखाया हुआ है यहाँ पे इन्होंने, क्योंकि बहुत बड़ा बन रहा था यहाँ पे। अब ये क्या कह रही हैं, रिप्रेजेंट रोड्स और स्ट्रीट बाय सिंगल लाइंस। ये लाइंस सिंगल से हमने रिप्रेजेंट किया है, नहीं तो वैसे तो रोड हमारे पास ऐसे चलते हैं ना, तो वो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाता है। यहाँ पे सिंपल एक लाइन से हमने रिप्रेजेंट करना है। There are many cross streets in your model. Yes, cross हैं, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, यहाँ से देखोगे तो बहुत सारे क्रॉसेज हैं यहाँ पे। A particular cross street is made by two streets, one running in north south direction and another in east west direction. Each cross street is referred to in the following manner. कैसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं उसको? If the second street running in north south direction, north south direction में second, this is S1 and S2, ठीक है, हमारे पास ये वाली हो गई north south direction, and fifth in east west direction. East west में फिफ्थ 1 2 3 4 5, ये फिफ्थ होगी। तो ये हमारे पास ये वाली कहाँ पे कर रही हैं, ये मीट कर रही हैं यहाँ पे। सो इन्होंने क्या कहा, refer to in the following manner direction, fifth in east west direction meet at some crossing. Yes, यहाँ पे मीट कर रही हैं। Then we will call this cross, जो ये क्रॉस है क्रॉस स्ट्रीट 25।
ये हमारे पास रिप्रेजेंट कर दिया हमने किससे, टू फाइव से, टू नॉर्थ साउथ में, फाइव ईस्ट वेस्ट में हमने इसको रिप्रेजेंट कर दिया, ठीक है, जैसे हमने इंट्रोडक्शन में बताया था। तो अब यूजिंग दिस कन्वेंशन, ऐसा ही यूज करके find how many crosses streets can be refer to as four three. Fourth north वाले में, फोर्थ हमारे पास ये हो गया, this is five, four and three, three यहाँ पे, ये थ्री है, वन टू थ्री फोर, तो ये वाला जो पॉइंट होगा ये हमारे पास क्या हो गया, फोर थ्री, ठीक है। और ऐसे कितने मिलेंगे, हाउ मैनी, यहाँ पे तो सिंपल एक unique, this is one, only one, ये इसका आंसर आ गया, रिप्रेजेंट कर दिया मैंने, इसका आंसर क्या हो गया, one. How many cross streets can be refer to as three four, three ये हो गया, फोर ये हो गया, सो ये भी हमें कहाँ कितने मिलेंगे, एक ही मिलेगा। सो इन दोनों का आंसर कितना आ गया, वन आ गया, ये यूनिक आ गया। ये रिप्रेजेंट करने का तरीका है अपने किसी भी मॉडल का, या जैसे हमने इंट्रोडक्शन में बात की थी क्लासेस में हम जो बेंचेस लगाते हैं वहाँ की जो अरेंजमेंट करते हैं, जब भी बोर्ड के एग्ज़ाम होते हैं या जो आपके एग्ज़ाम होते हैं वहाँ पे भी हम ऐसे ही सिटिंग प्लान बनाते हैं। तो बहुत ही आसान सा चैप्टर है। चलिए इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में अगली एक्सरसाइज के और कार्टेशियन सिस्टम को हम समझेंगे। इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।